अगर आपके चेहरे पे इस तरह के डार्क पैचेस यानी melasma है, छाइयां हैं, dark spots हैं, पिगमेंटेशन है या टू टोन स्किन है, तो आज की video में मैं आपको दिखाऊंगी कि क्या होना चाहिए आपका सुबह का यानी एएम skincare routine, क्या है इंग्रेडिएंट्स जो आपको यूज करने चाहिए, किस तरीके से लेयरिंग करनी चाहिए, अफोर्डेबल से लेके थोड़े प्राइसी सारे के सारे ऑप्शंस मैं दूंगी आपको आज की इस video में। Hello hello and welcome to skin care simplified. मेरा नाम है निपुण, आपकी skin care bestie and a certified skin care consultant. आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसी प्रॉब्लम की जो इफेक्ट करता है more than 40% of the Indian population, जो है melasma. किसी ना किसी फॉर्म में इंटेंस, स्कैटर्ड, ज्यादा कम, बहुत सारे लोगों को होता है melasma. ये होता है लेडीज को, जेंट्स को, तो it is a problem जो हर किसी को होती है। एंड इसको ठीक करने के लिए बहुत लोग कह, कहते हैं कि एक क्रीम बता दो, एक सेरम बता दो, बट प्रॉब्लम कॉम्प्लेक्स है, तो एक क्रीम एक सेरम इसे ठीक नहीं कर सकती और ज्यादातर लोग इसे ठीक करने के लिए गलत प्रोडक्ट्स यूज करते हैं। तो आज मैं आपको दे रही हूँ मॉर्निंग रूटीन। अगली video में मैं आपको दूंगी रात का रूटीन, और रात का रूटीन जो है अलग-अलग दिनों पे अलग-अलग होता है। तो ये एक पूरी सीरीज है। अगर आपको melasma है, पिगमेंटेशन है, इस तरह की कोई प्रॉब्लम है, इस पूरी सीरीज को अगले 3-4 दिन जरूर देखिएगा। सारी लेयरिंग की जो कंफ्यूजन है, जो सारी लेयरिंग के मैकेनिक्स हैं, आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। video शुरू करने से पहले you know the drill, like subscribe अगर आप एंजॉय करते हैं साइंस पैक्ड डेली कंटेंट, क्योंकि मैं बनाती हूँ एक नई video every single day here on skin care simplified, the only channel on planet earth जहां आपको मिलते हैं डिटेल skincare routine. जनवरी 2024 से लेकर दिसंबर 2024 तक हर महीने होगा एक skincare गिव अवे। आप जीत सकते हैं 5000 rupees worth of skin care products plus a detail skin care routine. तो video के दौरान जो क्वेश्चंस आते हैं स्क्रीन पे, उसका जवाब मुझे दें comment सेक्शन में। चाहते हैं कि मैं आपके रूटीन्स को रिव्यू करूं, you can opt in for the channel memberships. अब करते हैं video को शुरू। video की शुरुआत में मैंने कहा था कि मोस्ट लोग melasma पिगमेंटेशन को ठीक करने के लिए जो एक कॉमन चीज यूज करते हैं वो गलत है, और वो है vitamin c सीरम। अब vitamin c सीरम क्यों गलत है? इसलिए क्योंकि vitamin c सीरम इनफ नहीं है। vitamin c सीरम आप महंगे से महंगा, सस्ते से सस्ता, मिड रेंज, हाई रेंज कोई भी लें, it is at the end of the day an antioxidant. Antioxidant क्या करता है? आपके चेहरे पे होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, एनवायरमेंटल स्ट्रेस से, जिससे टैनिंग हो सकती है, आपको पिगमेंटेशन हो सकती है, उन सारी चीजों को रोकता है और आपकी स्किन को करंटली जो भी आपका स्किन टोन है उसे ब्राइटन करता है। ब्राइटन करने का ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि आपके dark spots फेड हो जाएंगे, क्योंकि dark spots होते हैं एक बहुत इंटेंस पिगमेंट। इसलिए सुबह के रूटीन में जरूरी है कि हम अपने vitamin c सीरम को कॉम्प्लीमेंट करें एक ऐसे इंग्रेडिएंट के साथ जो एक्चुअली दाग धब्बों को कम करता है। अब बात करते हैं ऑप्शंस की, और सबसे पहले video के शुरुआत में मैं आपको देना चाहती हूँ सबसे सबसे ज्यादा अफोर्डेबल ऑप्शन जो आपको मिलेगा फार्मेसीज में, इन जनरल इंडियन फार्मेसीज में आराम से मिल जाता है। This is literally under थ्री फिफ्टी रुपीज़। और ये है मेलाशोर जेल। मेलाशोर जेल, इस पे लिखा है skin lightening in M U gel, lightening पे मत जाएं, ये लोग कुछ भी लिख देते हैं, बट बेसिकली जो सोल्यूशन है, जो फॉर्मुलेशन है, that is very good because इसमें क्या पाया जाता है, इसमें पाया जाता है alpha arbutin. Alpha arbutin extracts है ब्लूबेरीज का। ये आपके स्किन पे जो पिगमेंटेशन आ गई है, जो छाइयां पड़ गई हैं, उसको लाइट करेगा। नायासिनामाइड एक और एंटीऑक्सीडेंट है, इसमें थोड़ा से क्वांटिटी में पाया जाता है कोजिक एसिड, इसमें पाया जाता है लिक्रिश रूट एक्सट्रैक्ट यानी मुलेठी का एक्सट्रैक्ट। ये सारी चीजें मिला के ये काफी पावरफुल प्रोडक्ट है। लेकिन इस प्रोडक्ट को, ये ट्रीटमेंट है तो इसे आपको मॉइस्चराइजर के जैसे पूरे चेहरे पे नहीं मिलना मलना। मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे लगाना है। सुबह के रूटीन में ये आप करेंगे जब आपने सुबह ब्रश कर लिया, फेस वॉश कर लिया, नहा लिया, मतलब स्किन है आपकी क्लीन, स्किन है आपकी ड्राई। बाल बांध लेते हैं। क्लीन ड्राई स्किन पे आप लगाएंगे मेलाशोर जेल। अब देखें इस तरह से आपको लेना है पी साइज अमाउंट। ये होता है पी साइज अमाउंट यानी मटर के साइज जितना। और ये प्रोडक्ट आप लगाएंगे पूरे चेहरे पे। इसे आपको डॉट करना है सबसे पहले तो पूरे चेहरे पे। कुछ लोगों का कंफ्यूजन होता है कि जहां हमको पिगमेंटेशन है, जहां हमको melasma है, क्या हम सिर्फ उधर ही लगाएं? नहीं, पूरे चेहरे पे लगाना है। मैं तो नेक पे भी लगाती हूँ क्योंकि मेरे को एक्ने नेक पे आता है somehow and I have marks there. फिर हल्के हाथों से, रगड़ना नहीं है, इस तरह से स्मूथ करें इसे। अब ये मेलाशोर जेल जो है या कोई भी ट्रीटमेंट, आगे भी, भी जो मैं आपको ट्रीटमेंट्स बताऊंगी, आईज के नीचे, नोज के साइड्स में ये वाला जो कॉर्नर होता है इनर फोल्ड, और लिप्स का ये जो कॉर्नर होता है यहाँ नहीं लगाते। क्यों? ट्रीटमेंट्स हमारे ड्राइंग होते हैं, ये एरिया वैसे ही सेंसिटिव होती है, इस पे लगाएंगे आपकी स्किन और ड्राई हो जाएगी। ठीक है, ये आपने मेलाशोर जेल लगाया, जेल है वाटर बेस्ड है। तो अब आती है बात स्किन टाइप की कि ऑयली स्किन वाले यूज कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन वाले यूज कर सकते हैं, कौन यूज कर सकता है? सब यूज कर सकते हैं। देखो जेल फॉर्म है, ऑयली स्किन के लिए तो आइडियल है, ऑयली नॉर्मल कॉम्बिनेशन के लिए आइडियल है। लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है, हो सकता है, और ये सारे ही melasma को लगाने वाली हर ट्रीटमेंट जब आप इसे रूटीन में फॉलो करते हैं आपकी स्किन ड्राई होती ही है। सो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसके ऊपर आप क्या लगा सकते हैं जिससे आपकी स्किन पे ड्राइनेस नहीं हो। मेलाशोर आपने लगा लिया, अब ऑप्शनल स्टेप है यहाँ पे, अगर आपके पास vitamin c सीरम है और आपको vitamin c सीरम सूट करता है, क्योंकि मैं हमेशा कहती हूँ vitamin c सीरम सबको सूट नहीं करता, स्पेसिफिकली जिनको बहुत जल्दी एक्ने आ जाता है, दाने आ जाते हैं, सेंसिटिव स्किन वालों को vitamin c सूट नहीं करती। तो अगर आपको vitamin c सीरम सूट नहीं करता तो मत लगाइए, है और सूट करता है, लगाना चाहते हैं तो इसके ऊपर आप vitamin c सीरम लगा सकते हैं। अदरवाइज मेलाशोर जेल इनफ है, ठीक है, इसके ऊपर आपको कुछ और लगाने की जरूरत नहीं है। आपने ये लगाया, इसके बाद अब मैं सर्दियों के लिए बता रही हूँ, क्योंकि अगर आपकी स्किन ड्राई हो जाती है, ये लग जाए, एक मिनट का टाइम दें, अब्जॉर्ब होने दें, फिर लें रोज वाटर या कोई भी मिस्ट, अपने चेहरे को मिस्ट करें।
ठीक है, उसके बाद हल्के गीले चेहरे पे आप लगाएंगे कोई भी हाइड्रेटिंग सेरम, जैसे कि हाइलुरोनिक एसिड, जैसे कि स्नेल म्यूसिन। आ, मेरे पास स्नेल म्यूसिन है, इसे लगा लेते हैं। तो ये लगाएं मेलाशोर के बाद, मेलाशोर के पहले नहीं। इसके ऊपर अगर अगेन आपकी स्किन ड्राई है, आप लगाएंगे मॉइस्चराइजर, फिर लगाएंगे सनस्क्रीन, आपका रूटीन हो गया खत्म। लेकिन अगर आपकी स्किन जैसे बहुत ज़्यादा ऑयली है, मतलब 10 सेकंड के बाद ही ऑयल प्रोड्यूस करती है आपकी स्किन, तो मॉइस्चराइजर को भी स्किप करें। इस स्टेप के बाद लगाएं सनस्क्रीन एंड आपका रूटीन खत्म हो गया। ये था गाइस ऑप्शन नंबर 1। सुबह के रूटीन में एक अफोर्डेबल skincare routine कैसे करते हैं विद मेलाशोर जेल। लेकिन मेरे पास दो और ऑप्शंस हैं, तो अभी मैं जाऊंगी क्विकली अपने फेस को वॉश करूंगी, वापस आऊंगी और आपको बाकी के दो ऑप्शंस भी दिखाऊंगी, बिकॉज अलग-अलग बजट्स के साथ, अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत सारे लेयरिंग कॉम्बिनेशंस आप बना सकते हैं। सो ये था ऑप्शन नंबर 1 मेलाशोर जेल। अब मैं आपको दिखाऊंगी ऑप्शन नंबर 2। कुछ इंटेंस melasma के केसेस में मैं टायरोडिन क्रीम को भी रेकमेंड करती हूँ, जो आप सुबह के रूटीन में लगा सकते हैं। लगाने का प्रोसेस सेम होता है। अब मेलाशोर जेल, टायरोडिन क्रीम, ये तो आपको इंडियन फार्मेसीज में मिलती है, तो वो लोग क्या करें जो इंडिया में नहीं रहते हैं, इसलिए मैं आपको दूंगी लेयरिंग कॉम्बिनेशन नंबर 2, दो ऐसे इंग्रेडिएंट्स के साथ जो दुनिया में हर जगह मिल जाते हैं अलग-अलग ब्रांड्स में। ऑप्शन नंबर 2 है आपका अल्फा आर्बुटीन सेरम और vitamin c, या अल्फा आर्बुटीन सेरम और नायासिनामाइड। जैसे कि मैंने कहा vitamin c सेरम अमेजिंग है, सबको सूट नहीं करता। तो अगर आपको vitamin c सीरम सूट नहीं करता, आपको रैशेज हो जाते हैं, छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, अल्फा आर्बुटीन को आप लेयर करेंगे नायासिनामाइड के साथ। लेकिन अगर तो आपको vitamin c सूट करता है तो आप अल्फा आर्बुटीन को लेयर करेंगे vitamin c के साथ। सो ये है आपका ऑप्शन नंबर 2। अब अल्फा आर्बुटीन कौन से ब्रांड का लेना चाहिए? This is a question that has been coming up in the comment section. किसी भी ब्रांड का आपको 2% ही मिलेगा। So Ordinary alpha arbutin is really good, Inkey List alpha arbutin is really good, you get alpha arbutin in a couple of Indian brands. आप किसी भी ब्रांड का अल्फा आर्बुटीन सेरम यूज कर सकते हैं। अगेन सेम प्रोसेस, हम शुरुआत करेंगे क्लीन ड्राई फेस पे। क्लीन ड्राई फेस पे आप लेंगे अल्फा आर्बुटीन सेरम। अब मेरे पास अल्फा आर्बुटीन सेरम नहीं है, इसलिए एज अ डेमो मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ एक हाइड्रेटिंग सेरम। बट बेसिकली अगर आप अल्फा आर्बुटीन सेरम ले रहे हैं, आप लीजिए एक पूरा ड्रॉपर, जो अगेन पी साइज अमाउंट जितना ही हो जाता है। तो सबसे पहले क्लीन ड्राई फेस पे आप लगाएंगे alpha arbutin serum. Same process है, नोज के कॉर्नर्स, लिप्स के कॉर्नर्स, अंडर आई को अवॉइड करेंगे। आप लगाइए अपना alpha arbutin serum. Like I said, किसी भी ब्रांड का guys, it does not matter, but alpha arbutin को आप पहले लगाएंगे।
और अल्फा आर्बुटिन एक एक्टिव नहीं है जैसे रेटिनॉल हो गया, A H S, B H S हो गया। तो अगर आपने ज़िंदगी में कभी भी कोई एक्टिव नहीं लगाया है, अल्फा आर्बुटिन, सिर्फ अल्फा आर्बुटिन के साथ भी आप चाहें तो शुरू कर सकते हैं, because it will not cause any irritation. It is a very mild brightening agent and honestly ये इतना अच्छा काम करता है and it is very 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 underrated. आपने लगाया अपना अल्फा आर्बुटिन सेरम, अब आप करेंगे वेट ताकि ये कंप्लीटली सूख जाए। This has to dry on your face. इसके बाद आप लगाएंगे vitamin c सीरम या नायासिनामाइड, डिपेंड्स आपको क्या सूट करता है। लेकिन vitamin c सीरम अगर आपको सूट करता है, आप लगाते हैं, तो अगर आपको melasma, छाइयाँ, इस तरह की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, 10% vitamin c सेरम से कॉन्सेंट्रेशन से शुरू करें। आइडियल है 15 या 20%। एनीथिंग लेस देन 10% उससे आपके स्किन पे रिजल्ट नहीं आएगा। एनीथिंग मोर देन 20% उससे भी आपकी स्किन इरिटेट ही होगी। तो 10 से 20% का स्वीट स्पॉट है, आप चूज कर सकते हैं कि कौन सा vitamin c आपको लगाना है। आप लगाएंगे vitamin C serum. So I am basically going to use a few drops of vitamin C serum and I am going to just press it onto my face और फिर मैं इसे इस तरीके से लगाऊंगी। अब इसके बाद अगर तो आपकी स्किन ड्राई है या सर्दियों में ड्राई हो रही है या facing any of those issues जो मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में दिखाया था सोल्यूशन, जब ये vitamin C serum completely absorb हो जाए, सूख जाए, अपने चेहरे को करें मिस्ट, उसके बाद लगाएं स्नेल म्यूसिन या कोई भी और hydrating serum. Hydrating serums usually hyaluronic acid या फॉक्सटेल का एक हाइड्रेटिंग सेरम है या बायोमा का हाइड्रेटिंग सेरम, उसमें लिखा होता है हाइड्रेटिंग सेरम, क्या होता है उसमें ग्लिसरीन, स्क्वालिन, सेरामाइड्स, इस तरह की चीजें होती हैं। You can apply it and उसके ऊपर लगाएं मॉइस्चराइजर। ये था layering combination number 2। And in general pretty much जिसको भी चेहरे पे कोई भी टाइप का स्पॉट है, एक्ने का मार्क है, पिगमेंटेशन है, छाइयाँ हैं, टू टोन स्किन है, सबको मैं ये नंबर 1 कॉम्बिनेशन जरूर देती हूँ, alpha arbutin with vitamin C या alpha arbutin with niacinamide. Vitamin C antioxidant का काम करेगा, नायासिनामाइड भी एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, आपके चेहरे को लाइटन ब्राइटन करता है। और जो अल्फा आर्बुटिन है वो जो आपके दाग पड़ चुका है उसे लाइटन करने में मदद करता है। अब इसके ऊपर अगर तो आप मॉइस्चराइजर लगा सकते हैं, क्योंकि अगर आपकी स्किन ड्राई है and you need a moisturiser before sunscreen, I highly recommend doctor Sheth का kojic acid oil free moisturiser. इसमें 1% कोजिक एसिड है, it's very light, you can use it morning and evening. And उसके बाद आप लगाएं अपना सनस्क्रीन। अदरवाइज आपके पास ये मॉइस्चराइजर नहीं है, जो भी मॉइस्चराइजर है वो लगाएं, उसके बाद लगाएं सनस्क्रीन। अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर 3 की।
एंड यूजुअली अगर आप मेरे melasma के रूटीन्स देखेंगे, मैं यूजुअली हमेशा रेकमेंड करती हूँ कि जब आप शुरुआत करें पहले महीने में, आप ये वाला जो कॉम्बिनेशन है अल्फा आर्बुटीन vitamin c या अल्फा आर्बुटीन नायासिनामाइड हफ्ते के सातों दिन लगाएं। बट एक डेढ़ महीने के बाद जब आपकी स्किन यूज टू हो जाए, फिर आप इस कॉम्बिनेशन को हल्का सा स्विच कर देते हैं। कैसे? हफ्ते के चार दिन आप लगाएंगे अल्फा आर्बुटीन vitamin c और हफ्ते के तीन दिन आप लगाएं azelaic acid and vitamin C. Azelaic acid and vitamin C या एज़ेलिक एसिड एंड नायासिनामाइड। अब एज़ेलिक एसिड एक बहुत फैब्युलस लाइटनिंग ब्राइटनिंग इंग्रेडिएंट है, चेहरे को हल्के से एक्सफोलिएट करता है, एक्ने के लिए अमेजिंग है, प्रेगनेंसी एंड नर्सिंग सेफ है। ये इतना अंडररेटेड इंग्रेडिएंट है that I can not even begin to tell you उसके बेनिफिट्स इतने ज़्यादा हैं। And personally I love azelaic acid. अब एज़ेलिक एसिड आपको इंडियन फार्मेसीज में मिल जाता है दो फॉर्म्स में, Aziderm cream, Aziderm gel for like less than two hundred rupees. लेकिन अगर कुछ लोगों को वो थोड़ा सा ज़्यादा इरिटेटिंग लगता है, तो मैंने ये दिखा चुकी हूँ दूसरी वीडियोस में, आप यूज़ कर सकते हैं प्लम का। प्लम का सीका प्लस एज़ेलिक एसिड टेन परसेंट आप ये यूज़ कर सकते हैं। ये एक हाइड्रेटिंग पानी जैसा फॉर्मूला है, very very hydrating. Cica is non irritating, it nourishes the skin. या आप डॉक्टर शेठ का ट्वेल्व परसेंट एज़ेलिक एसिड सेरम भी यूज़ कर सकते हैं। Again process will be same. Option number तीन अब मैं यहाँ बता रही हूँ, azelaic acid plus vitamin C या एज़ेलिक एसिड प्लस नायासिनामाइड। लेकिन अगर आप एक कंप्लीट बिगिनर हैं, पहले ये वाला जो रूटीन था vitamin C plus alpha arbutin, इसे यूज करें for about four five six weeks. उसके बाद मंथ टू ऑनवर्ड्स अपने मॉर्निंग रूटीन को स्प्लिट कर दें, हफ्ते में चार दिन यूज करें अल्फा आर्बुटीन vitamin c या अल्फा आर्बुटीन नायासिनामाइड, और हफ्ते में तीन दिन यूज करें alpha azelaic acid and vitamin C या एज़ेलिक एसिड एंड नायासिनामाइड। इस तरह से आप अपने स्किन को मौका दे रहे हैं कि जो पिगमेंटेशन पड़ गई है वो लाइट हो और, और एग्जिस्टिंग पिगमेंटेशन ना हो। अब जो रात का रूटीन है ये भी वेरी करता है अलग-अलग दिनों के लिए। तो अब जैसे मैंने कहा कि एक सीरीज चल रही है, अब मैं आपको रात के रूटीन के एप्लीकेशन ऑप्शंस दिखाऊंगी अगली video में। सो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग। क्वेश्चंस दिखे थे आपको स्क्रीन पे, उसका जवाब दें comment सेक्शन में। I will see you tomorrow and this year let's fight melasma and get everyone glass skin. Thank you so much for watching. Take great care of yourself. Bye.